नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम Kedarnath है जी।
सर आप कहाँ से आए हैं?
मेरा गांव सरस, तहसील ओहर, जिला भरतपुर, राजस्थान से रहने वाला हूँ।
सर आप क्या काम करते हैं?
मैं रिटायरमेंट हूँ बीएसएफ से।
सर sant rampal ji maharaj जी से आपने नाम दीक्षा कब ली?
मैं पाँच जुलाई सन दो दो हज़ार तेरह को ली थी।
सर sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
हम वही जो संसारिक परंपराएं जो भक्ति चलती है घर परिवार में वही कर रहे थे। बाकी सभी देवी देवताओं की भक्ति भी कर रहे थे। और लास्ट में जब हम आए थे तो हमारे माँ बाप और एक राधास्वामी पंथ ब्यास वाले से जुड़े हुए थे, हम भी उसी में जाने लग गए थे, राधास्वामी पंथ से जुड़ गए थे। उन्होंने सुबह शाम के लिए भक्ति के लिए बताया, दो घंटे ढाई घंटे सुबह ढाई घंटे शाम को। हमने दो ढाई साल वो भक्ति की थी। और हमारे पूरे माँ बाप हमारे पाँच छः साल से उसमें जुड़े हुए थे, ब्यास वाले राधास्वामी पंथ से।
सर यह सब भक्ति साधना करने से आपको क्या लाभ प्राप्त हुए?
उसकी भक्ति साधना करने से हमको कोई लाभ प्राप्त नहीं हुआ था। हमारे घर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी एक बोरिंग की, जो कि हमारे राधास्वामी पंथ में भक्ति करते करते भी और पाँच छः बोरिंग ख़राब हो गई, जिसमें कम से कम पाँच छः लाख रुपए हमारा बर्बाद हो गया। और लास्ट में जब हम रिटायरमेंट होके आए थे, हमने भी सोचा कि चलो अभी कुछ और बोरिंग कराते हैं, तो हमसे वो बोरिंग राधास्वामी पंथ में रहते हुए सक्सेस नहीं हो पाई। और राधास्वामी पंथ में जब नाम लिया था तो राधास्वामी पंथ वाले ने बताया था कि यहाँ सुख दुख के लिए नाम नहीं लेना है और ना ही यहाँ पर जो है किसी धन दौलत के लिए नाम लेना है। जब हमारी बोरिंग नहीं कटी तो हमारे मन में विचार आया कि जब राधास्वामी पंथ ने ये बात बताई है कि सुख दुख के लिए नाम नहीं लेना, तब हम कहाँ जाएँ, किस भगवान को बताएं कि हमारी बोरिंग सक्सेस हो जाए। तभी हमको दिल में संतुष्टि ना होने की वजह से हम डेली के टीवी देखते थे, जो इसमें हम सिर्फ सत्संग ही सुनते थे कि कौन संत क्या वाणी क्या प्रवचन दे रहा है।
सर आप राधास्वामी पंथ में भक्ति कर ही रहे थे, यहाँ तक कि आपके माता पिता भी जुड़े थे वहाँ से, फिर आप sant rampal ji maharaj के शरण में कैसे आए सर?
Sant rampal ji maharaj की शरण में आने के एक ही मकसद वो था कि हमको जो है राधास्वामी पंथ से कोई संतुष्टि नहीं मिल रही थी अंदर आत्मा को कि ये भक्ति साधना सही है या ठीक है। इसलिए मैं सारे ही संतों महंतों की वाणियों से सत्संग सुनता था, देखता था। तो एक दिन अचानक शाम को आठ बजे करीब एक टीवी साधना चैनल पर सत्संग rampal ji maharaj का हमने सत्संग सुना। तो उससे हमको एक चीज़ का पता लगा कि sant rampal ji maharaj बता रहे थे कि जो शास्त्र विधि अनुसार संत साधना करता है उसको यहाँ पे भी सुख मिलता है और यहाँ से जाने के बाद परलोक भी उसका सतलोक गमन होता है। और जो शास्त्र के विरुद्ध साधना कर रहे हैं उनको कोई फ़ायदा नहीं होगा। और जो संत महंत इस संसार के अंदर, चाहे राधास्वामी पंथ हो चाहे कोई भी पंथ हो, जो ये वाणी बोल रहा हो कि जैसा करेगा वैसा भरेगा, या सुख दुख के लिए यहाँ मत आना या धन दौलत के लिए यहाँ मत आना, तो वो तुम्हारा शत्रु है। अब ये सब बात सुन करके मेरे को अचानक धक्का लगा कि हमने भी राधास्वामी पंथ से गुरु को गुरु बना रखा है, तो वो हमारा शत्रु कैसे हुआ।
लेकिन जब उन्होंने वो प्रमाण दिखाए कि पिछले पाप कर्म से यहाँ दुख मिलता है और पुण्य कर्म से सुख मिलता है, और ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये आपके शास्त्र बोल रहे हैं। तो गुरु महाराज ने, Rampal जी महाराज ने हमको जब वो टीवी के अंदर शास्त्र हमारे सामने प्रमाण दिए ये देखो शास्त्रों में लिखा हुआ है, वेद बोल रहे हैं ये बात, और जो संत महंत ये बोल रहा है वो आपका शत्रु समझ लेना, वो आपको जो पाप कर्म को नाश ही नहीं कर सकता, वो साधना भी गलत है। तो फिर देखते देखते एक दिन Sant rampal ji maharaj ने हमारे सामने राधा स्वामी पंथ का पूरा चिट्ठा खोल दिया कि इनका जो धर्मगुरु था राधा स्वामी पंथ का शिवदयाल सिंह जी, ये कौन थे, ये हठयोग कर करके जो है गुरु बने और इनका कोई गुरु नहीं था। और जब इनके ही मोक्ष नहीं हुआ, ये अपनी शिष्या बुक्की में भूत बन के बोलते थे, तो फिर आपका मोक्ष कहाँ से होगा। तो हमको बहुत बिल्कुल धक्का लग गया कि ये तो हमारी साधना गलत है। तो हम फिर जो है एक बार देखने के लिए बरवाला गए, हम और हमारी औरत पत्नी जी, कि चलो हम देख के आते हैं ये ऑन ग्राउंड है या नहीं है, कि टीवी में ही बता रहे हैं ऐसा। तो हम पहले वहाँ बरवाला गए और वहाँ पर सत्संग सुना। सत्संग सुनने के बाद हम नाम दीक्षा नहीं लेके आए, हम वापस आ गए। रास्ते में आते वक्त हिसार से जयपुर जो ट्रेन चलती है उसमें कुछ भगत बैठे थे Rampal जी महाराज के, और कुछ हम सामने बैठ गए, तो वो हमसे सवाल जवाब कर रहे थे, कहाँ से आ रहे हो भगत जी? हम बोले भाई हम तो यहाँ से आए बरवाला सत्संग सुन करके। बोले नाम दीक्षा लिया? बोला मैं नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? मैं बोला अभी तो अब ज्ञान समझ रहे हैं, देखेंगे। और फिर हम राधा स्वामी पंथ से बिलोंग करते हैं और राधा स्वामी पंथ तो बहुत ऊंचे भक्ति बता रहा है, वो तो संत मार्ग से शुरू करता है, sant rampal ji maharaj तो नीचे से भक्ति उठा रहे हैं। तो मैं ऐसा विचार कर रहे थे, तब वो एक भक्त बोला हमसे कि आपकी जो साधना है राधा स्वामी की वो शास्त्र के विरुद्ध है। अब मेरे को यहाँ पर फिर रुकना पड़ा कि टीवी में भी Rampal जी महाराज यही बोल रहे थे कि वो शास्त्र के विरुद्ध साधना है और शास्त्र के विरुद्ध साधना से कोई फ़ायदा नहीं है। तब मेरे को भी कुछ यकीन हुआ कि बात तो ठीक है। फिर हमने बोला कि ठीक है देखेंगे। फिर वो और वो जो भगत थे Rampal जी महाराज के, वो बोले कि आप नाम क्यों नहीं लिया? मैंने कहा अभी ज्ञान समझ के लेंगे। तो बोला नहीं, आपको अगर कोई शंका है तो पंद्रह दिन के बाद दोबारा आश्रम में आकर के आप पूछ सकते हो। मैंने वो तो मालिक दया करेंगे, देखेंगे। फिर उन्होंने लास्ट में ये बोला कि कबीर जी को आप क्या मानते हो? मैंने कबीर जी तो सुप्रीम गॉड है ही पूरे संसार के अंदर, चाहे वो कोई भी पंथ हो कोई भी संत हो, बिना कबीर परमात्मा के तो एक कदम भी नहीं बढ़ सकता। ये तो हमारा विचार दृढ़ था। तब उन्होंने बोला ठीक है तो आपकी बात बन जाएगी। फिर हम घर आ गए। घर आने के बाद हमसे वो राधा स्वामी पंथ की जो भक्ति थी और सुबह शाम बैठने वाली वो बिल्कुल छूट गई। हमने फिर रोजाना ही sant rampal ji maharaj के प्रवचन सुने और दस पंद्रह दिन तक प्रवचन सुनने के बाद जो नीचे लाइन की पट्टी आती है टीवी के अंदर, उसके अंदर डेट दी हुई थी सत्संग की। हम अगले ही महीने पंद्रह दिन के बाद दोबारा बरवाला पहुंच गए। तो हमारे बरवाला जाने पर हमारी मामा मम्मी बोली कि बेटा कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा अम्मा जा रहे हैं बरवाला नाम लेने के लिए। बोला बेटा मैं भी देखने चल सकती हूँ, मेरे को देखने में बुराई थोड़ी है, नाम नहीं लाऊंगी, बाद में देख लेंगे। मैंने ठीक है चलो। तो हम पांच प्राणी, मैं, मेरी पत्नी, मम्मी और पापा और मेरे ताऊ जी, हम पांचों बरवाला पहुँचे। हमने तो जाते ही नाम ले लिया, मेरी पत्नी ने और हमने। बाकी मम्मी पापा ने आधा घंटे के बाद घूम फिर करके बोला हमको भी नाम दिला दो, तो यहाँ कोई इनके पैसा थोड़ी लग रहा है, ले लो। सबने नाम ले लिया। नाम लेकर के हम घर आए।
सर, जब हम sant rampal ji के श्रद्धालुओं से मिलते हैं और उनका अनुभव सुनते हैं तो उन्हें नाम दीक्षा लेने के बाद कोई ना कोई लाभ अवश्य मिलते हैं, चाहे शारीरिक हो, मानसिक या आर्थिक हो। तो सर, आपको क्या लाभ प्राप्त हुए sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद?
हम जब राधा स्वामी पंथ से भक्ति कर रहे थे तो उस समय हमने चार पांच बोरिंग लगाई थी, तो उसमें हमारा पूरा पैसा बर्बाद हो गया, हमारी वो एक भी बोरिंग सक्सेस नहीं हो पाई थी। अब हमने जब ये नाम लिया था Rampal जी महाराज से, और पंद्रह दिन के अंदर अंदर हमारी वो बोरिंग सक्सेस हो गई, जिसमें कबीर मालिक खुद आकर के और उस मशीन पर बैठ करके और जो है बोरिंग करा के गए। ये हमारी मम्मी को दृष्टांत हुआ था, वो माला जाप कर रही थी परमात्मा का देवा मंत्र, तो उस समय उनको बैठे बैठे ही कबीर परमात्मा उस मशीन पर दिखाई दिए। तो हमारी मम्मी दौड़ के आई, बोले बेटा देखना देखना कबीर मालिक आ गए। मैंने कहाँ पर है? वो लोग मशीन पर बैठे हैं। मशीन पर कहाँ से आ गए? वहाँ तो हमने एक धागा बांधा, रक्षा सूत्र देते थे हमारे वहाँ आश्रम से, हमने रक्षा सूत्र बांधा था मालिक का नाम लेकर के, तो मालिक खुद आ गए उस समय। तो वो हमारी बोरिंग बिल्कुल खूब बहुत बढ़िया सक्सेस हो गई और हमने इधर उधर से कुछ कर्ज करके वो बोरिंग कराई और वो कर्ज का पैसा भी हमारी फसल से पहले ही बराबर हो गया पाँच छः महीने के अंदर अंदर ही। वो मालिक ने ऐसी दया बख्शी। फिर हम पंद्रह दिन के बाद हमारे पूरे बच्चे परिवार सारा ही लेकर के हम दोबारा बरवाला पहुँचे, सबको नाम दीक्षा दिलाया कि मैंने ये सत्य साधना है और यहाँ पर जो बता रहे Rampal जी महाराज वो ज्ञान और भक्ति बिल्कुल सत्य है, आप सभी चलो। तो हमारे भतीजे भाई बहन सभी चले गए, हम सभी नाम दीक्षा लेके आए।
सर एक बात बताइए, आप राधास्वामी पंथ से जुड़े हुए थे और जो श्रद्धालु राधास्वामी पंथ से जुड़े हुए हैं उनका ये मानना है कि उनके गुरुजी के पास काफ़ी ज़्यादा भीड़ आती है, तो सर क्या भीड़ को देख करके श्रेष्ठ संत का आंकलन किया जा सकता है?
जी, ये आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया। मैं भी पहले ये सोच रहा था, जब एक पहली बार मैं बरवाला देखने गया था, Rampal जी महाराज का सत्संग सुनने गया था, तो बरवाला आश्रम तो एक छोटा सा आश्रम नजर आता है उस राधा स्वामी पंथ के देखते हुए, क्योंकि राधा स्वामी पंथ का तो बहुत बड़ा विस्तार कर रखा है इसमें, जबकि ज्ञान बिल्कुल कुछ भी नहीं है, ये सब बिल्कुल शास्त्र के विरुद्ध ज्ञान है और इसको करने से कोई भी फायदा किसी को नहीं मिल सकता। ऐसा हमने वहाँ महसूस किया। Rampal जी महाराज का जो ज्ञान है वो बिल्कुल मोक्ष मार्ग है और वो सारे शास्त्रों से प्रमाणित है। किसी भी शास्त्र ले लो, किसी धर्म के शास्त्र से, चाहे वेद हो, शास्त्र हो, गीता हो, कुरान शरीफ हो, आप बाइबल ले लो, सिख धर्म का भी, सभी शास्त्रों से Rampal जी महाराज ने प्रमाणित करके और भक्ति विधि बताई है और वो जो ज्ञान बताया है वो सभी शास्त्रों में प्रमाणित है, वो मोक्ष मार्ग है। जबकि राधा स्वामी पंथ के अंदर कोई भी ज्ञान ऐसा नहीं है, वो सब संत महंतों की बनी हुई वाणियों से सिर्फ अपने इच्छा से या अपने तरीके से वो बताते हैं, उसमें कोई भी मंत्र है वो सब कुछ गलत है। राधा स्वामी की भक्ति करने से ये हमको पता लगा, Rampal जी महाराज ने जब उनकी किताबों से हमको रूबरू कराया और उनका ज्ञान के बारे में बताया कि शिवदयाल सिंह जी और सत्रह साल तक हठयोग करके एक सिद्धि प्राप्त करके या जैसे भी अपनी मर्जी से साधना चलाई, हठयोग चलाया, ढाई घंटे सुबह ढाई घंटे शाम को आंख बंद ना कर करके और बैठे रहने से, और जो मंत्र दिए वो शास्त्र के विरुद्ध हैं, ऐसा पता लगने से जब पता लगता है कि शिवदयाल सिंह जी खुद भूत बन गए थे और भूत बन के पाँच साल तक या दस साल तक ऐसा लिखा हुआ है उनकी किताब में, और वो बुक्की के अंदर भूत बन के बोले और बुक्की जो है वो सेम वही कहानी करती थी जो शिवदयाल सिंह जी करते थे, तो दस साल तक वो भूत बना, ये प्रमाण है उनके साथ ही उनकी किताब के अंदर। तो ये जब उनका धर्मगुरु या जिसने ये पंथ चलाया था वही उनकी मुक्ति मोक्ष नहीं हुआ, तो ये उनके भगत कहाँ से मोक्ष प्राप्त कर लेंगे, ये हमसे हमको पता लगा। तो हमने वो भक्ति तुरंत त्याग दी और sant rampal ji maharaj की शरण ग्रहण करी। सभी राधा स्वामी पंथ के सभी श्रद्धालुओं को ये बोलना चाहता हूँ, कहना चाहता हूँ कि मैं भी वहाँ दो ढाई साल ख़राब करके आया और मेरे को वहाँ पर कोई भी लाभ प्राप्त नहीं हुआ, ना ही कोई मोक्ष मार्ग है। अब वो वहाँ पर बताते हैं सतलोक सतखंड, उनको कुछ भी पता नहीं इस चीज़ का। अभी आप सभी सत्य साधना ग्रहण करें, Sant rampal ji maharaj की शरण ग्रहण करें और सतलोक के लिए अपना तैयारी करें। वहाँ जाने से आपको मोक्ष, पूर्ण मोक्ष मिलेगा। राधा स्वामी पंथ जो है कोई आपको मोक्ष नहीं दे सकता। जब उनका धर्मगुरु का ही मोक्ष नहीं है तो हमको आपको नहीं मिल सकता।
सर, कुछ लोगों का यह मानना है कि जो श्रद्धालु Sant rampal ji maharaj जी से जुड़ते हैं वो अंधश्रद्धा भक्ति के तहत जुड़ते हैं, जबकि आप तो बीएसएफ से रिटायर्ड हैं। सर, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
Sant rampal ji maharaj की जो भक्ति है वो अंधश्रद्धा भक्ति नहीं है। Sant rampal ji maharaj सभी शास्त्रों से प्रमाण करके भक्ति बता रहे हैं और वो बिल्कुल सत्य भक्ति है, पूरे विश्वास पूर्ण भक्ति है। अंधश्रद्धा भक्ति तो वो लोग कर रहे हैं जिनका कोई प्रमाण नहीं है, ना कोई शास्त्रों से प्रमाण है, ना कोई गीता से प्रमाण है, ना ही किसी धर्म ग्रंथों से प्रमाण है। वो मन मर्जी की जो एक साधनाएं चला रहे हैं वो अंधश्रद्धा भक्ति में आती है। हमारे sant rampal ji maharaj पूर्ण संत हैं और वो सारे सदग्रंथों से अपना ज्ञान बता रहे हैं और सतभक्ति दे रहे हैं।
सर, आप भक्त समाज को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं अभी सभी भक्त समाज से ये प्रार्थना करना चाहता हूँ कि sant rampal ji maharaj इस पृथ्वी पर आ रखे हैं, उनका ज्ञान, उनकी भक्ति बिल्कुल शास्त्र अनुकूल है और बिल्कुल सत्य साधना है। सभी को मोक्ष प्राप्त हो सकता है और होगा, लेकिन जो सत्य साधना नहीं कर रहे उनको ना तो यहाँ सुख होता है, ना ही जाने के बाद वहाँ सुख होगा। ज्ञान को समझकर sant rampal ji maharaj के प्रवचनों को सुने, सत्संग सुने, उनकी बनाई हुई किताबों को पढ़ें और सच्चा ज्ञान प्राप्त करके अपना मोक्ष कराएं।
सर, sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं?
अभी वर्तमान में sant rampal ji maharaj के अनेक टीवी चैनलों पर सत्संग आ रहा है। उसके नीचे एक पट्टी होती है, उसमें पट्टी के अंदर सभी सेवाओं के नंबर दिए जा रहे हैं। उन नंबरों को पर फ़ोन करें और अपनी नज़दीकी नामदान केंद्र का पता करके नाम दीक्षा ले सकते हैं।
धन्यवाद सर।
सत साहेब।